साथियों नमस्कार। Panchang dekhna sikhe tatha jyotish bane channel में मैं आप लोगों को हार्दिक स्वागत करता हूँ। साथियों, आए दिन आप लोग देखते हैं कि मैं पंचांग के माध्यम से आप लोगों के सामने कुछ न कुछ सामने रखता हूँ, ताकि आप लोगों को समस्याओं का समाधान बहुत सरलता रूप से मिल सके और आप एक साधारण ज्योतिष से निश्चित रूप से बन सकें। मैं अब की बार बहुत देर से वीडियो अपलोड किया हूँ, इसके लिए मुझे खेद है। मैं कुछ पारिवारिक कार्यों में व्यस्त हो गया था, जिस कारण आप लोगों के पास वीडियो थोड़ा विलंब से आ रहा है। मैं हमेशा प्रयास करता हूँ कि आप लोगों को मैं अच्छी से अच्छी बातें बताएँ और आप लोग उसका लाभ उठाएं। आप लोग ये देखें, मैं हमेशा आप लोगों को कहता हूं कि एक पंचांग रखें, चाहे ऋषिकेश पंचांग हो या महावीर पंचांग हो या ठाकुर पंचांग हो, जो आपको सरलता से समझ में आ जाए उसका आप अध्ययन करें। और मैं चाहूँगा कि यदि 10 मिनट, 20 मिनट, आधे घंटा जितना भी आपको समय मिले उसके अनुसार आप थोड़ा पंचांग को रखें और पंचांग का अध्ययन करें। यदि आप पंचांग का अध्ययन करेंगे तो आपको निश्चित रूप से मैं दावा के साथ कहता हूं कि आप भी अच्छे जानकार हो जाएंगे और आप भी अपने जीवन में हल्का फुल्का जो समस्या आते रह, आता रहता है उस समस्याओं का समाधान आप स्वयं निकाल सकते हैं। शुभ मुहूर्त, शुभ समय, शुभ घड़ी में यदि हम कोई भी कार्य करते हैं तो निश्चित ही उसका फल शुभ होता है। ये आप लोग समझें कि यदि हम कोई अच्छा कार्य करते हैं तो उसका फल हमें निश्चित ही अच्छा मिलता है, बुरा कार्य का फल निश्चित ही बुरा फल मिलता है। इसलिए हम ये चाहते हैं कि आप लोग बहुत सरल भाषा में सुगमता से हमारी इस वीडियो को देखें और समझें। मैं आप लोगों को ये एक ऐसा निश्चित फल लेकर आ रहा हूँ जो आप लोगों को आए दिन प्रतिदिन ये मन में भावनाएं बनी बनी रहती है कि पंचांग में, पत्रिका में, अखबार में राशिफल प्रतिदिन का दिया हुआ रहता है। आप सोचते हैं कि तीस तिथि है, सत्ताईस नक्षत्र है, नौ ग्रह हैं, सात वार हैं, बारह राशियां हैं, इसी में सारा ब्रह्मांड, सारे इस विश्व के लोग आते हैं। बारह राशियों के अंतर्गत ही सभी व्यक्तियों का नाम है।
ये निश्चित नहीं कि ये जो न्यूज़पेपर अखबार में जो राशिफल दिया हुआ है मेरे लिए कारगर ही है। ये मन में भावनाएँ आप लोगों को प्रतिदिन परेशानी का कारण बनाती है। तो मैं चाहता हूँ कि आप देखें, राशिफल प्रतिदिन का देखें, लेकिन उसका एक तरीका है, जिस तरीका को अपना आप अपनाएँ और अपने जीवन में उतारें और उसको समझें। तो मैं एक जो राशिफल लेकर आया हूँ, मैं ज़्यादा आप लोगों को इस वीडियो को लंबा नहीं करना चाहता हूँ। आप लोग छोटे में ही इसको समझें और इसका फल देखें कितना चमत्कारी है, और उसका निकालने का तरीका मिल जाएगा और आप स्वयं उसका फल समझ सकते हैं। तो आए देखें रा-, दैनिक राशिफल, प्रतिदिन का राशिफल कैसे समझें और जानें। दैनिक राशिफल में मुख्य चंद्रमा ग्रह होते हैं, क्योंकि चंद्रमा सभी ग्रहों में तेज चलने वाले हैं। ये सवा दो दिन में एक राशि से दूसरे राशि में प्रवेश कर जाते हैं। यानी सभी ग्रह, कोई ग्रह 45 दिन में, कोई ग्रह 30 दिन में, कोई ग्रह माने ऐसे करके सभी ग्रह का गति अलग-अलग है। लेकिन चंद्रमा जो मन के कारक होते हैं, मन ही बड़ा चंचल होता है, इसलिए चंद्रमा की महत्ता बहुत ज़्यादा दी गई है। चंद्रमा से हमें बहुत चीज़ जानकारी मिल जाती है। ये सवा दो दिन में ही अपना राशि परिवर्तन कर लेते हैं। इसलिए किसी भी व्यक्ति की, व्यक्ति का जो राशि हो वही लग्न स्थान में रख लें और लग्न स्थान से जिस स्थान में चंद्रमा आते हैं वह स्थान वैसा फल आप समझें या वैसा फल वो स्थान देता है। तो आप जो अखबार में देखते हैं कि मेरा राशि कैसा रहेगा आज का दिन, आज का समय में, आज के दिन में मेरा राशि का क्या कहना है, मेरे राशि का क्या फल होगा। तो एक लग्न चक्र बनावें और लग्न चक्र में देखें। जैसे मैं मिथुन लग्न चक्र बनाया हूँ, आप लोग को समझाने के लिए, आप समझें और इसका उपयोग अपने जीवन में लाएं। जैसे देखें, मिथुन तीन से मिथुन जाने, चार से कर्क जाने, सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ, मीन, मेष, वृष, ये तो सभी राशियां हो गए।
ये राशि का स्थान हुआ, लेकिन भाव कभी नहीं बदलते हैं, यानी घर जो है कभी नहीं बदलते हैं। भाव यानी प्रथम भाव इसको कहते हैं, प्रथम स्थान, द्वितीय, दूसरा स्थान, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां, ग्यारहवां और बारहवां यानी द्वादश। तो ये हमें समझने की ज़रूरत है कि प्रथम स्थान तन का, आपके शरीर का भाव बताता है, दूसरा धन का, तीसरा बल का यानी पराक्रम का, चौथा सुख, गाड़ी वाहन और माता का स्थान कहा गया है, पांचवा प्रेम, शिक्षा और संतान का स्थान माना गया है, छठवां रोग, रिपु, ऋण बताता है, सातवां भोग, कामना और पत्नी का स्थान माना गया है, आठवां आयु स्थान माना गया है, नौवां भाग्य, अध्यात्म और पिता का विचार यहाँ से किया जाता है, दसवां कर्म का स्थान है, आप जीवन में क्या कर्म करेंगे, कैसा काम करेंगे, उसका विचार यहाँ से किया जाता है। ग्यारहवां यानी एकादश स्थान, आप वहाँ से आपका, आपके लग्न स्थान से ग्यारहवां जो होता स्थान, वहाँ से आप आय देखते हैं। बारहवां जो है द्वादश स्थान, वहाँ से व्यय व्यय देखा जाता है। यानी यदि हम हमारा राशि मिथुन है तो मिथुन को लग्न में रखेंगे और देखेंगे कि आज जो पन अखबार में जो राशि दिया गया है, लग्न चक्र बनाया गया है, गोचर बनाया गया है, उसमें चंद्रमा किस स्थान पर है। यदि चौ दूसरे स्थान में लग्न स्थान चंद्रमा है तो उसका फल समझें, तीसरे स्थान में जो लग्न है चंद्रमा है उसका अलग फल समझें। यदि छठे स्थान में, यदि नहीं चौथे स्थान में, माफ़ कीजिएगा, चौथम चौथे स्थान में यदि चंद्रमा है तो गाड़ी सुख साधन का फल मिलेगा। पाँचवें स्थान में है तो प्रेम, शिक्षा और संस्थान संतान में वृद्धि होगी। ऐसे सम, फल से, ऐसे भाव से आप उसका फल समझें। साथियों, इसमें आपको कोई परेशानी नहीं होगी। आप इस चक्र को देखते ही और बनाते ही समझ जाएंगे कि आज का फल मेरा किस बातों पर आगे बढ़ाता है, किस बात बातों में सक्षम हम हमें बनाता है, इसका विचार आप कर सकते हैं। आपको मात्र सिर्फ ये धन, तन, धन, बल, सुख, संतान, शिक्षा, रोग रिपु, ऋण, स्त्री का स्थान या भोग का स्थान, आयु, भाग्य, अध्यात्म, पिता का स्थान, कर्म, आय और व्यय, इतना सिर्फ यदि याद कर लेते हैं तो आपको राशि जानने में कोई परेशानी नहीं होगी और अपना राशिफल प्रतिदिन का स्वयं जान सकते हैं। साथियों, मैं ये नहीं कहता हूँ कि मेरा चैनल को आप सब्सक्राइब करें। यदि आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अन्यथा मेरा चैनल को सब्सक्राइब न करें। यदि अच्छा लगे तो आप वीडियो को शेयर करें और लाइक करें। अगला वीडियो अपलोड होते ही मैं पुनः आप लोगों के सामने उपस्थित हो जाऊंगा। तब तक के लिए धन्यवाद।